सो स्टार्ट करते हैं आज का session with the first topic that was P I L, ठीक है, PUBLIC INTEREST LITIGATION. तो रिसेंटली एक केस uh, आया था जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि ये जो पी I L है ये फाइल किया गया ऑन फ्रिवलेस ग्राउंड्स, ठीक है, और उसको रिजेक्ट तो किया ही, साथ ही साथ उस पर एक पेनल्टी भी लगाया, ठीक है, कि उसको uh, कि उन्होंने जबरदस्ती या पब्लिसिटी स्टंट करने के लिए वो ऐसा पी I L file किया है, तो उनको डिसुएड करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ये पेनल्टी उनके ऊपर लगाया, ठीक है। सो, दोनों साइड में है ये इश्यू के आ, ये पी I L पे इस टाइप से सुप्रीम कोर्ट ने अगर पेनल्टी लगाई है तो this would dissuade normal people, ठीक है, वो हो सकता है कि वो पेनल्टी के मारे केसेस को लेकर ही ना आए, ठीक है। तो दोनों तरफ की बातें हैं, बट यहाँ पे लार्जली हम देखते हैं कि इस आर्टिकल में क्या बोला गया। तो थोड़ा हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट देखें तो इंडिया में फॉर्मली जो पी I L का कॉन्सेप्ट है वो आया था under justice P N Bhagwati, ठीक है। उन्होंने S P Gupta versus Union of India case के अंदर पी I L को आ, पहली बार फॉर्मली, ठीक है, उससे पहले भी होते रह गए थे बट फॉर्मली यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया था कि पी I L जैसा कोई चीज होगा, ठीक है। इनफैक्ट कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे पी I L के लिए कोई प्रोविजन नहीं था। ये ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जो डॉक्ट्रिन है या अमेरिकन ज्यूरिस्प्रूडेंस है, वहां से इस चीज को बोरो किया गया है, ठीक है, वहां पे होता है। इंडिया में एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं लोकस स्टैंडी, ठीक है। लोकस स्टैंडी क्या होता है कि आपका क्या आ, आ, मतलब स्टैंडिंग है किसी केस के अंदर या आप कैसे रिलेटेड हो, ठीक है। जैसे अगर आप सुप्रीम मतलब किसी भी कोर्ट में जाओगे तो आपको दिखाना पड़ेगा कि इस कोर्ट से आप, इस केस से आपका क्या रिलेशन है, तभी जाके आप केस फाइल कर सकते हो, ठीक है। सो ये जो लोकल स्टैंडर्ड्स वाला जो प्रोविजन है ये हटा दिया था। अब कोई भी सेक्शन या कोई भी इंसान जिसको लगता है कि हाँ कुछ लोग का सोशियो इकोनॉमिक लॉस हो रहा है या ऐसा कुछ उनके साथ गलत हो रहा है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो रहा है, तो उनके बिहाफ पे आप पी I L file कर सकते हो। तो वो जो लोकल स्टैंडर्ड वाला जो पॉइंट था उसको हटा दिया था, ठीक है। तो हटाया क्यों था? तो it was to advance the human rights and equality और raise the broad issue of public concern, ठीक है। तो एक बहुत ब्रॉड एरिया बोल दिया कि यार कोई वल्नरेबल सेक्शन की आप आवाज उठा रहे हो या फिर जनरल कोई पब्लिक कंसर्न के बारे में आवाज उठा रहे हो तो आप यूज कर सकते हो इस रूट, ठीक है। Further this is based on the article thirty nine A, ठीक है, जहां पे हम बोलते हैं कि वल्नरेबल सेक्शन को हम जुरिडिक्शन या जुडिश जुडिशियल सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड कराने में हेल्प कराएंगे, ठीक है। तो उस चीज को फुलफिल करता है या उसका एक मैनिफेस्टेशन हो सकता है। So P I L is the power given to public by the courts, ठीक है। सो uh, इसमें केसेस uh, कौन कौन से हो सकते हैं? तो इसमें पब्लिक या प्राइवेट लॉ मैटर्स दोनों ही आप सुन सकते हैं। और सुन कौन सकता है? तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली सुन सकता है, ठीक है। Mind you not by way of appeal but directly, यानी जो लोअर कोर्ट होते हैं जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह उनको अलाउड नहीं है पी I L सुनना। पी I L सुनने का काम केवल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट करेगा, ठीक है। नाउ अब इश्यूज क्या हो रहे हैं? तो सबसे पहला और सबसे important. एक चीज हो रहा है कि abuse of power of law, ठीक है। तो लोग over the years P I L जो है वो डीजनरेट हो गया और उसके नए नए नाम पड़ गए हैं, जैसे प्राइवेट इंटरेस्ट लिटिगेशन हो गया, पॉलिटिकल इंटरेस्ट लिटिगेशन हो गया, या पब्लिसिटी इंटरेस्ट लिटिगेशन। के असल आइडिया था कि पब्लिक के मुद्दे जो है उनकी आवाज उठानी है, ठीक है, लेकिन लोग अपने इंडिविजुअल बेनिफिट्स के लिए उठाने लगे या पॉलिटिकली मोटिवेटेड कुछ काम के लिए इस्तेमाल करने लगे या सिंपली पब्लिसिटी के लिए उठाने लगे, ठीक है। तो एक तो ये मेजर इश्यू है, ठीक है। जैसा कुछ एग्जांपल्स ले सकते हो, for instance increase in the price of onions और इन रेल फेयर्स, तो इस टाइप के इश्यूज भी उठा दिए जाते हैं जो जनरली एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल केसेस होते हैं उनको भी उठा दिया जाता है बिना उसकी लीगैलिटी को सोचे या बिना उसके रैशनल को सोचे। नेक्स्ट, इससे इश्यू क्या होता है, it takes up lot of judicial time. तो अभी हमने देखा था, कल ही डिस्कस किया था नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड जो है उसमें हमने डेटा देखा था कि four point seven crore cases are pending across various level of judiciary, ठीक है, जिनमें से सुप्रीम कोर्ट में शायद सत्तर हजार से ऊपर केसेस पेंडिंग है। तो वहां पे ये ऐसी फ्रिवलेस पीआईएल फाइल करने से जो जुडिशरी का इंपॉर्टेंट टाइम है वो वेस्ट होता है। नेक्स्ट, कई बार ये पीआईएल जो है ये इस्तेमाल की जाती है टू स्टॉल डेवलपमेंटल वर्क, ठीक है, जैसे पोलावरम के ऊपर हो गया या फिर और कहीं कोई माइनिंग का हो गया तो वहां पे उठा देते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से टाइम्स के बहुत ज्यादा डेवलपमेंट वर्क के लिए स्टॉल करने में इस्तेमाल होती है, ठीक है। एग्जाम्पल आप ये ले सकते हो कि उड़ीसा गवर्नमेंट का आ, कुछ पुरी जगन्नाथ टेम्पल के आसपास कुछ रीडेवलपमेंट करी थी तो उसको स्टॉल किया गया था बाय यूजिंग पीआईएल, ठीक है। Further it violate separation of power principle in the sense कि हमने देखा कई बार जो सेपरेशन ऑफ पावर प्रिंसिपल है जो हम पढ़ते हैं कि वोल्टेयर ने दिया था, ठीक है, तो उस जो सेपरेशन ऑफ पावर का वो जो आइडिया है उसको ब्रीच कर देता है judiciary by overstepping into the into the domain of executive, ठीक है। कई बार डिसीजन लेने से ये ओवरस्टेप हो जाता है, ठीक है। जैसा एग्जाम्पल आप ले सकते हो ban on liquor sale on highways, ठीक है, वो रूल आया था कि फाइव हंड्रेड मीटर्स के अंदर अंदर हाईवे के ऊपर ये नहीं बेचना है, ठीक है। तो इस टाइप के इश्यूज कई बार क्रिएट हो जाते हैं। एंड लास्टली डिले, ठीक है। तो कई ऐसे पीआईएल होते हैं जो वाकई ही जेन्युइन होते हैं, ठीक है, लेकिन इस टाइप की जो फ्रिवलेस पीआईएल्स आती है उसकी वजह से जो एक्चुअल या जो सुनना चाहिए था, ठीक है, आ, उन पीआईएल को डिस्पोज करने में कई साल लग जाते हैं या बहुत ज्यादा डिले लग जाता है, ठीक है। तो this these are the issues associated with it, ठीक है। Now let's look at what are the significance. तो पहला तो इम्प्लीमेंट करने में हेल्प करता है जुडिशियल रिव्यू को, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू को लेटर एंड स्पिरिट में। Next, makes judicial process more democratic, ठीक है। अब जो वल्नरेबल सेक्शन है वो भी, उनकी भी आवाज कोई उठा सकता है, ठीक है, तो उस सेंस में जुडिशियल प्रोसेस अपने आप में डेमोक्रेटिक हो जाएगा। Next, obtain social justice for society, specially for the minority, disadvantaged and individuals. Further, it creates a sense of responsibility in the public authority, ठीक है, कि जो जितनी भी पब्लिक अथॉरिटी है उनको भी ये मालूम रहना चाहिए कि उनके खिलाफ कोर्ट के अंदर आवाज उठाई जा सकती है। Next, promote rule of law, transparency and reduce corruption in administration, and lastly for better enjoyment of fundamental rights. ठीक है, सो ये सब सिग्निफिकेंस है। और केस uh, हमने देख लिया, एस पी गुप्ता वाला जो केस था उसमें इन्वोक किया था जस्टिस पी एन भगवती ने। इसके अलावा uh, कुछ और केसेस है बट I don't think इतना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एस पी गुप्ता इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखना, वो हम देख ही चुके हैं। नेक्स्ट वे फॉरवर्ड, बट उससे जाने से पहले uh, एक बार uh, ये वाला केस और पता होना चाहिए, State of Uttaranchal versus Balwant Singh Chaufal judgment. ठीक है, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन दिया था कि कैसे हम डिसाइड करेंगे कि कौन सी पी I L सुननी है और कौन सी पी I L नहीं सुननी है या किसे रिजेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे दिया हुआ है पूरा का पूरा गाइडलाइन कि पहला वेरीफाई करो क्रेडेंशियल्स। कई बार हो सकता है कि पी I L industry बन गई है या पी I L entrepreneurs बन गए हैं कि वो बस सिर्फ पी I L he file करते हैं, तो ऐसे जो पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं उन, उनको रिजेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो उन, उनके लिए बैकग्राउंड चेक कर सकते हो। Check the correctness of content कि क्या जो पी I L के लिए जो मैटर पेश किया गया क्या वो फैक्चुअली करेक्ट है या उसमें और कोई ऐसे इश्यू तो नहीं है। Next, to ensure that the petition involves larger public interest, gravity and urgency. ठीक है, ये सब भी होना चाहिए। Next, ensuring there is no personal gain, private motive or oblique motive behind uh, P I L intention, and lastly ensuring that it is aimed at redressal of a genuine public harm or public injury. ठीक है, तो ये ब्रॉड गाइडलाइंस दी है सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड करने को कि किस पी I L को एक्सेप्ट करना चाहिए। बट फिर भी ये गाइडलाइंस काफी एम्बिगुअस है, शायद इसमें और बेटर कोडिफिकेशन किया जा सकता है पी I L system का। ठीक है, सो एज टू रिड्यूस और so as to eliminate frivolous P I Ls. ठीक है, तो ये किया जा सकता है। Additional human resource develop deploy किया जा सकता है हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में टू फिगर आउट जेन्युइननेस और करेक्टनेस ऑफ सच पीआईएल्स, तो ये भी एक एडिशनल स्टेप हो सकता है। Next, adhere to the doctrine, तो doctrine of separation of power को एडहायर करना चाहिए एंड सुप्रीम कोर्ट को देखना चाहिए कि उससे कहीं ना कहीं लार्जर गुड के लिए बात है तब तो ठीक है, बट ऐसा रेगुलरली जो सेपरेशन ऑफ पावर का जो प्रिंसिपल का जो डॉक्ट्रिन है it should not regularly be encroached upon. Next, timely disposable होना चाहिए। ठीक है, समय पर पी I L आए, समय पर उसको रिजॉल्व हो जाना चाहिए ताकि जो एक्चुअली में ग्रीव्ड पर्सन है उनका जो सफरिंग है उसको एलिविएट किया जा सके। नेक्स्ट, पेनल्टी हम लोग रख सकते हैं, ऑल्दो उसका दोनों साइड इम्पैक्ट हो सकता है कि it it may dissuade genuine people from seeking justice, but still कहीं ना कहीं तो लिमिट ड्रॉ करना पड़ेगा, तो पेनल्टी वगैरह लगा सकते हैं उस पर। ठीक, so this was about P I L. इसमें किसी को कुछ ऐड करना है क्या?
ठीक है, then next पे चलते हैं। So next topic is tribunals. ठीक है, सो अभी रिसेंटली न्यूज में किस लिए था, because supreme court ने ये चीज बोला है कि N G T is subordinate to high court in so far as territorial jurisdiction is concern. ठीक है, तो ये uh, ऋषिकोंडा हिल्स के अंदर जो प्रोजेक्ट uh, चल रहा था वहां पे स्टॉप करा था, उस रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज बोला था। ठीक है, तो N G T act twenty ten में आया था और इसमें हमने देखा था इनिशियली एक्ट में ये चीज बोला गया था कि एन जी टी के ऊपर अपीलेट जो बॉडी रहेगा वो सुप्रीम कोर्ट रहेगा। मतलब अगर एन जी टी के डिसीजन से आप एग्रीड नहीं हो तो आप सुप्रीम कोर्ट में जाओगे। लेकिन over the years judicial interpretation ऐसा हो गया है कि अब हाई कोर्ट भी अपील सुन रहे हैं, ठीक है, एन जी टी के केसेस की। सो, थोड़ा सा इसी के बारे में देख लेते हैं। ओवरऑल TRIBUNALS के बारे में अगर हम बात करें तो जैसे जुडिशरी में पेंडेंसी है वैसे ही सेम चीज हमें पेंडेंसी ऑफ केसेस देखने को मिलता है अक्रॉस डिफरेंट TRIBUNALS. तो हमारे पास बहुत तरह के TRIBUNALS है, जैसे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव TRIBUNALS है, custom excise service appellate tribunal है, फिर हमारे पास आर्म्ड फोर्सेस ट्राइब्यूनल है, इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल है, और भी है, आगे देखेंगे उनको। तो इनके अक्रॉस भी नंबर ऑफ केसेस पेंडिंग है। तो ये twenty second two hundred and seventy two जो लॉ कमीशन का रिपोर्ट था उसमें ये फिगर दिया गया था, ठीक है। मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देख लेना कि it is also in, मतलब कई लाख के अंदर है, मल्टीपल लाख्स के अंदर है ये केसेस अक्रॉस डिफरेंट TRIBUNALS, ठीक है। सो एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज बोला था, in case of conflicting order constitutional courts order will prevail over statutory tribunals, ठीक है। तो कोई बता सकता है स्टैट्यूटरी ट्राइब्यूनल कौन से केस के अंदर बनता है, सॉरी uh, कौन से आर्टिकल के अंडर बनता है? सो uh, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए जाना कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो forty second constitutional amendment act था उसके थ्रू हम लोगों ने article three seventy three sorry three twenty three and T three twenty three B insert किया था, ठीक है। और किसकी रिकमेंडेशन पे किया था? स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पे किया था। कमिटीज वगैरह का भी नाम पता होना चाहिए। The next article three twenty three A में ये चीज बोला था हम बनाएंगे एडमिनिस्ट्रेटिव TRIBUNALS, जिसके अंडर हम देखते हैं कैट बनाए, ठीक है, कैट three twenty three A के अंडर बनाए, एंड बाकी जो तरह के TRIBUNALS होंगी जितनी भी वो सब थ्री ट्वेंटी थ्री बी के अंदर बनेंगे, ठीक है। सो ये पता होना चाहिए। And tribunals are like quasi judicial, मतलब not exactly judicial institution but like judiciary, ठीक है। सो डिफरेंस होता है इनके वर्किंग में। यहाँ पर हम जो कोर्ट के जो प्रोसीजर्स होते हैं उनके हिसाब से नहीं चलते, uh, यहाँ पे जो केसेस होते हैं नेचुरल जस्टिस के हिसाब से चलते हैं, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए नेचुरल जस्टिस क्या होता है। नेचुरल जस्टिस में केसेस का थोड़ा फास्ट डिस्पोजेबल होता है, और नेचुरल जस्टिस में दो मेजर प्रिंसिपल होते हैं। एक तो hear other party, audi alteram partem जिसको लैटिन में बोलते हैं, ठीक है, कि दूसरी पार्टी को हमेशा सुनना चाहिए। एंड दूसरा प्रिंसिपल होता है कि nemo judex in causa sua, meaning कि no man shall be जज in his own case, ठीक है। तो इन दो प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं TRIBUNALS, ठीक है। तो ये जनरली लीगल जूरिस्प्रूडेंस जो, जो है उसके हिसाब से नेचुरल जस्टिस ये होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम इसको TRIBUNALS के पर्सपेक्टिव से देखें तो जैसे कोर्ट के अंदर सी आर पी सी हो गया, I P C हो गया, ठीक है, ये डिराइव करते हैं कि कैसे पूरा का पूरा केस जो है उसको आ, उसकी लीगैलिटी को चेक किया जाएगा और फिर पनिशमेंट अवार्ड किया जाएगा, ठीक है। तो ये सब तो कोर्ट के अंदर होता है, या इंडियन एविडेंस एक्ट हो गया एटीन सेवेंटी टू का, सी आर पी सी हो गया, ठीक है। तो इनके थ्रू हमारा जो जुडिशरी है वो वर्क करता है, लेकिन ट्राइब्यूनल इसके अकॉर्डिंग नहीं वर्क करते हैं। ट्राइब्यूनल एक स्पेसिफिक चीज के रिगार्डिंग बनाया जाता है और वो जो स्पेसिफिक रूल्स है, जैसे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव TRIBUNALS है, तो जो सेंटर के एडमिनिस्ट्रेटिव रूल्स है उसके हिसाब से वो वर्क करता है और फिर ग्रीवेंस रिजॉल्व करता है, ठीक है। तो उसकी फंक्शनिंग में आप जैसे एडवोकेट वगैरह अलाउड नहीं है, ठीक है, तो इस टाइप की चीजों का थोड़ा ध्यान रखना ध्यान रखा जाता है कि केसेस फास्टली डिस्पोज हो। So they provide a platform for fast adjudication of dispute dispute as compare to traditional courts, ठीक है। एंड यहाँ पे जो लोग अपॉइंट किए जाते हैं वो जनरली उसी फील्ड से होते हैं, जैसे इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल है तो उसमें कोई इनकम टैक्स का ही कोई ऑफिशियल रहेगा, ठीक है, तो उनके पास टेक्निकल एक्सपर्टीज भी होता है उस सब्जेक्ट के ऊपर, तो ये एडवांटेज हमें मिलते हैं, ठीक है। So next, tribunals have been vested with the powers of civil court, ठीक है। सिविल कोर्ट का मतलब ये है कि uh, वो किसी को जेल नहीं भेज सकते, ठीक है, वो सिर्फ uh, अगर कोई ग्रीवेंस है उसको रिजॉल्व करने में हेल्प करेंगे, ठीक है, और uh, एक तरीके से आर्बिट्रेशन हम कह सकते हैं कि वो आर्बिट्रेशन करके देंगे। एंड uh, उसके अगेंस्ट अगर आप फैसले के अगेंस्ट जाना है तो फिर आप हायर जुडिशरी के पास जाओगे, हाई कोर्ट के पास जा सकते हो या सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, ठीक है। एंड सिविल कोर्ट का पावर है, इसका मतलब they can summon anybody, ठीक है, वो समन किसी को भेज सकते हैं। समन मतलब किसी को बुलाना है कि आप आइए और विटनेस की तरह एक्ट कीजिए, तो वो चीज भी अलाउड है, ठीक है, TRIBUNALS को। सो इश्यूज क्या है, बिफोर गोइंग टू इश्यूज पहले नीड देख लेते हैं। तो पहला हमने देखा हाई बहुत ज्यादा पेंडेंसी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल और जुडिशियल कोर्ट्स के ऊपर, तो उसको रिजॉल्व करेगा। Tribunals are cheaper and more suited than court, ठीक है, तो काफी सस्ता है, यहाँ पे जस्टिस डिलीवरी काफी इफेक्टिव है। Next, tribunals are handled by expert, ठीक है, तो उनको ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग है केसेस की। नेक्स्ट, स्पीडी जस्टिस मैकेनिज्म, ठीक है, तो वो हम बोल रहे हैं justice delayed is justice denied, तो उस चीज को इंश्योर करेगा कि ये जस्टिस डिनाई ना हो किसी को, ठीक है। नेक्स्ट इश्यूज क्या है, तो एक तो है लैक ऑफ इंडिपेंडेंस। तो जैसा हमने देखा कि एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है एंड हम लोग बात करते हैं कि सेपरेशन ऑफ पावर है हमारा प्रिंसिपल, हम लोग फॉलो करते हैं, लेकिन ये जो TRIBUNALS है ये जनरली किसी मिनिस्ट्री के अंदर होते हैं, ठीक है। जैसे इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल है, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर होगा, ठीक है। सो एग्जीक्यूटिव कंट्रोल है उनके ऊपर, तो एक तो ये भी इश्यू है। फर्दर इनका जो अपॉइंटमेंट कमेटी है उसके अंदर भी एग्जीक्यूटिव कंट्रोल काफी हेवीली डोमिनेटेड है, ठीक है, तो वो लैक ऑफ इंडिपेंडेंस रहता है। नेक्स्ट, यूनिफॉर्मिटी नहीं है। इंडिया के अक्रॉस कोई हमारे पास दस से ज्यादा TRIBUNALS है और उन सब में अलग क्वालिफिकेशन है, अलग अपॉइंटमेंट है, अलग सर्विस टेन्योर है, ठीक है, अलग नोडल मिनिस्ट्री है, मतलब एक कॉमन मिनिस्ट्री भी नहीं है। तो इस चक्कर में बहुत ज्यादा नॉन यूनिफॉर्मिटी है which hinders their working, ठीक है। नेक्स्ट, शॉर्टेज ऑफ स्टाफ है, ठीक है। अक्रॉस डिफरेंट TRIBUNALS अगर हम uh, देखें तो बहुत ज्यादा वैकेंसीज है, गवर्नमेंट ने कई जगह इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स अपॉइंट नहीं कर रखे। In fact as a matter of fact अगर आप देखोगे कैट के अंदर twenty seven out of the sixty four post are lying vacant, तो आप समझ सकते हो बाकी का क्या हाल हो रहा होगा। नेक्स्ट, लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर नीड है जैसे कोर्ट रूम हो गया, I T infrastructure हो गया, ठीक है, तो ये सब चीज अवेलेबल नहीं है इनको, ठीक है। Next, high pendency of cases है, तो आप रिलेट कर सकते हो, हाई वैकेंसी है, पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो it will ultimately result into high pendency, ठीक है, तो वो एक रीजन रहता है। Next, breakdown of separation of power है, तो बहुत ज्यादा एग्जीक्यूटिव इंटरफेरेंस होता है, तो उसके चलते हम देखते हैं वो सेपरेशन ऑफ पावर वाला जो इश्यू है वो भी सामने निकल कर आता है, ठीक है। So what could be the way ahead? तो इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज बोला है कि आप एक नेशनल ट्राइब्यूनल कमीशन बना सकते हो अंडर लॉ मिनिस्ट्री, ठीक है, तो सारी की सारी TRIBUNALS एक ही बॉडी के अंदर यूनिफाइड हो जाएंगे और separation of principle, separation of power वाला जो प्रिंसिपल है वो भी इम्प्लीमेंट हो जाएगा, ठीक है। सो इनफैक्ट ये वाला जो आइडिया है यूनिफिकेशन या एक कॉमन नेशनल अथॉरिटी बनाने का, ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद ने ही एल चंदा चंद्रा कुमार केस में बोला था नाइनटीन नाइंटी सेवन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट, सिलेक्शन ऑफ मेंबर्स, तो इस पे twenty two hundred and seventy two जो लॉ कमीशन रिपोर्ट थी उसने ये बोला था कि सिलेक्शन करने का क्राइटेरिया इम्पार्शियल होना चाहिए और involvement of government agency should be minimal, ठीक है। आप थर्ड पार्टी या फिर शायद जुडिशरी के पास में ही दे सकते हो ये सिलेक्शन का पावर, ठीक है, तो ज्यादा बेटर ऑटोनॉमी चलती रहेगी। Next, filling up of vacancies, तो हम ऐसा कोई लीगल मैंडेट लगा सकते हैं कि विद इन सिक्स मंथ जो वैकेंसीज है वो फुलफिल हो जाए ताकि कहीं पे भी पेंडेंसी ना रहे। नेक्स्ट, ट्राइब्यूनल की बेंचेस जो है हम एक्सटेंड कर सकते हैं, जैसे कैट की बात करें तो कैट की शायद छह से सात, not sure exactly, लेकिन शायद छह से सात बेंचेस है across different parts of India. तो ऐसे ही हम डिफरेंट TRIBUNALS की डिफरेंट बेंचेस बना सकते हैं या हम उन्हें लिंक कर सकते हैं विद डिफरेंट हाई कोर्ट्स, ठीक है, तो उससे हो सकता है कि जस्टिस जो है वो बेटर डिलीवर्ड हो सके। नेक्स्ट, क्वालिफाइड मैन पावर, तो we need to ensure कि जो लोग अपॉइंट किए जा रहे हैं to these tribunals are man of impeccable integrity हाई स्पेसिफिक हाई एक्सपर्टीज, ठीक है। तो ये सब चीजें हम इंश्योर कर सकते हैं। फर्दर एक रिड्रेसल मैकेनिज्म बना सकते हैं जो कि टाइम बाउंड हो, ठीक है, कि एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर ही आप अपील कर सकते हो उसके अगेंस्ट। सो ये कुछ इश्यूज या सॉरी वे फॉरवर्ड हम लोग ला सकते हैं। आगे जाने से पहले कुछ TRIBUNALS देख लेते हैं कौन कौन सी है। जैसे हमने देखा था कैट के बारे में देख लिया, I T A T के बारे में देख लिया, ऐसे ही हमारे पास customs excise and appellate tribunal है, पल्स सी ई सेट, ठीक है, जो इनडायरेक्ट टैक्सेस को देखता है। वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल है, uh, हमारे पास आर्म फोर्सेस ट्राइब्यूनल है, सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल, यानी अगर आप सेबी का कोई डिसीजन है जो आपको नहीं सही लगता then you can go over here, ठीक है। नेक्स्ट एनजीटी है, ये अभी देख ही लिया हमने, और ये है कंपटीशन अपीलेट ट्राइब्यूनल, ठीक है, कॉम्पैट। तो अगर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के अगेंस्ट आपको कहीं पे अपील पे जाना है तो आप यहाँ आओगे, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास और भी है, जैसे एन सी एल टी अपने आप में एक ट्राइब्यूनल है, नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल, इसके ऊपर एक और अपीलेट अथॉरिटी है, national company law appellate tribunal, ठीक है। ये तो एन सी एल टी है और एक अपीलेट ट्राइब्यूनल इसके ऊपर और है। सो, ये एक हम कह सकते हैं कि ब्रॉडली सिस्टम है। इससे पहले भी और और भी दो तीन थे हमारे पास, जैसे अभी रिसेंटली अगर पता हो फिल्म एंड सर्टिफिकेशन जो ट्राइब्यूनल था उसको स्ट्रक डाउन कर दिया और उसकी पावर जो है हाई कोर्ट्स को दे दी गई, ठीक है। सो, अभी रिसेंटली एक बिल भी बात चल रहा था आने का, tribunals reform bill twenty twenty one. तो इसमें ये चीज बोला गया था, it proposes to dissolve certain existing appellate bodies and transfer their function to existing judicial body, which in most cases high court, ठीक है। तो इसी अभी हम बात कर रहे थे कि कैसे कुछ अपी TRIBUNALS को स्ट्रक डाउन कर दिया गया और उनका जो जुरिडिक्शन था वो हाई कोर्ट को दे दिया गया, ठीक है। तो जैसे appellate tribunal under cinematography act, तो this was transfer to high court, ठीक है। फर्दर जो सर्च कम सिलेक्शन कमेटी थी that will select and appoint the chairperson, उसको भी डिफाइन किया गया, ठीक है। तो इसमें किस किस को रखा गया, तो चीफ जस्टिस और the supreme court जज nominated by him, two secretary nominated by the central government, sitting और आउटगोइंग चेयरपर्सन और रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज और रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट, ये भी रहेंगे। एंड फर्दर जिस मिनिस्ट्री के अंडर वो जो ट्राइब्यूनल कंस्टिट्यूट होगा, जैसे let's say I T A T income tax appellate tribunal होगा, तो उस स्पेसिफिक मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी भी उस कमेटी का पार्ट रहेंगे, ठीक है। तो ब्रॉडली ये पांच लोग हो गए सिलेक्शन कमेटी के अंदर जो डिसाइड करेंगे कि किसको कौन से ट्राइब्यूनल में अपॉइंट किया जाएगा, ठीक है। फर्दर जो ऑफिस का टर्म है वो सेवेंटी इयर्स पीरियड का रखा गया, मतलब एज लिमिट सेवेंटी इयर्स रखा गया और चार साल का टेन्योर हो सकता है, ठीक है। फर्दर रीअपॉइंटमेंट भी इन लोगों को अलाउड होगा।
ठीक है। So this was about tribunals. Further अगर हम बात करें, हमारे पार्लियामेंट में एक और पोस्ट होता है which acts as a tribunal, तो स्पीकर होते हैं who acts as a tribunal, ठीक है। और वो कब ट्राइब्यूनल की तरह एक्ट करते हैं? जब वो फैसला ले रहे होते हैं अंडर टेंथ स्केड्यूल। टेंथ शेड्यूल क्या है? एंटी डिफेक्शन के बारे में। तो जब वो एंटी डिफेक्शन पे डिसीजन ले रहे होते हैं then he is acting as a tribunal और अ क्वासी जुडिशियल बॉडी, ठीक है। तो उनके ऊपर भी आ, ये एंटी डिफेक्शन पे हमने पहला जो mains थ्री सिक्सटी फाइव के इनिशियल चैप्टर्स में देखा भी था इसके बारे में, तो अभी इसके बारे में और नहीं देखते हैं, अभी नेक्स्ट पे चलते हैं। Next is alternate dispute resolution, ठीक है। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं वो बार बार सेमिनार्स वगैरह में बोलते रहते हैं कि जो हाई पेंडेंसी ऑफ केसेस है उसको रिजॉल्व करने का एक बढ़िया तरीका हो सकता है that we subscribe to A D R mechanism more often than coming to traditional judiciary, ठीक है। तो ए डी आर क्या होता है? A D R is a process in which disputes are addressed or settled outside the traditional courtrooms, ठीक है। तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसके अंदर, जैसे अगर आप देखोगे तो ब्रॉडली ये पांच मैकेनिज्म आप देख सकते हो: arbitration, conciliation, mediation, negotiation and Lok Adalat, ठीक है। तो काफी सिमिलर से मतलब नाम लगते हैं बट इनका थोड़ा डिफरेंस है। जैसे अगर हम आर्बिट्रेशन की बात करोगे तो यहाँ पे एक थर्ड पार्टी रहेगा, ठीक है। आप किसी ट्राइब्यूनल में जाओगे, थोड़ा सा इन सब में अगर हम बात करें तो थोड़ा फॉर्मल ज्यादा आर्बिट्रेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ कोई थर्ड पार्टी के पास आप जाओगे, जैसे कि कोई ट्राइब्यूनल के पास जाओगे और वो फटाफट से डिसीजन लेगा which would be binding on both the parties. तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, decision would be binding on both parties, कि अगर डिसीजन आ गया तो फिर मानना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट कंसीलिएशन। कंसीलिएशन में एक नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट होता है, ठीक है। नॉन बाइंडिंग मतलब कि अगर डिसीजन आ गया तो uh, उसके उसको फॉलो करना it's not obligatory, ठीक है। वो किसी भी पॉइंट पर बाहर निकल सकते हो उसने प्रोसेस में से, ठीक है। तो कंसिलिएशन में आप क्या करते हो, आप एक थर्ड पार्टी को बुलाते हो, ठीक है, एक इम्पार्शियल थर्ड पार्टी को। आ, वो जो थर्ड पार्टी है वो आप दोनों को बैठाएगा, let's say you are one party और आपका डिस्प्यूट किसी सेकंड पार्टी से, तो आप फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी को साथ में बिठाएगा और जो थर्ड पर्सन है वो दोनों को एक रास्ता प्रोवाइड करेगा, एक सजेशन देता रहेगा बीच बीच में कि हाँ हम ऐसा रास्ता निकाल सकते हैं या हम ऐसा रास्ता निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोनों को इंटरजेक्ट करके सोल्यूशंस देगा कि हाँ पॉसिबल सोल्यूशन ये ये हो सकता है, ठीक है। और दोनों फिर म्यूचुअली डिसाइड कर सकते हैं कि क्या उसको फॉलो करना चाहिए या नहीं, ठीक है। सो आइडिया is किसी भी पॉइंट पे आप बाहर आ सकते हो इसमें से, और दूसरा नॉन बाइंडिंग होगा। नेक्स्ट मीडिएशन, तो यहाँ पे भी आप एक थर्ड पार्टी पर्सन को लेके आते हो और इसका भी जो डिसीजन है ये नॉन बाइंडिंग होता है, ठीक है, कि अगर आप चाहते हो कि नहीं फॉलो करना तो आप किसी भी पॉइंट बाहर आ सकते हो। ऑल्दो मीडिएशन और कंसीलिएशन दोनों स्ट्रक्चरली सिमिलर लगते हैं, लेकिन डिफरेंस मीडिएशन में ये है कि यहाँ पे जो थर्ड पार्टी है वो जो है वो चुपचाप रहेगा। थर्ड पार्टी आपको सोल्यूशन इतने फ्रिक्वेंटली नहीं देगा जितने कि कंसीलिएशन में दिए जाते हैं, ठीक है। सिर्फ थर्ड पार्टी ये करेगा कि हाँ ठीक है, फेयरली जो नेगोशिएशन है वो क्या वो हो रहे हैं, ठीक है, बस इतना वो मॉनिटर करेगा, इससे ज्यादा कोई रोल नहीं है मीडिएशन में थर्ड पार्टी का। नेक्स्ट नेगोशिएशन है। अगेन नेगोशिएशन एक नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है जहां पे आप और आपका जिसके साथ डिस्प्यूट है आप उसके साथ बैठते हो और कोशिश करते हो कि एक म्यूचुअली नेगोशिएबल टर्म्स पे आप आ सको, ठीक है। So these are the four alternate dispute resolution mechanism. At times बहुत इंटरचेंजेबली इनको यूज कर लिया जाता है, लेकिन इन सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस है, ठीक है, तो इसलिए पता होना चाहिए ये चीज। एंड लास्टली लोक अदालत, तो इसके बारे में तो हम लोगों ने हमारा जो laxmikant है उसमें जरूर पढ़ा ही होगा। तो लोक अदालत में क्या है, एक इनफॉर्मल सा सेटअप है, मतलब ऑल्दो अब तो फॉर्मलाइज कर दिया गया लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट के थ्रू, ठीक है। तो इसमें ये पता होना चाहिए, यहाँ पे आप एक जुडिशियल ऑफिसर रहता है, एक सोशल वर्कर रहता है और एक आ, कोई भी जुडिशियल मेंबर हो सकता है, एडवोकेट वगैरह। ये तीन लोग बैठते हैं और उनके सामने आप अपना केस सुनाते हो, ठीक है, और उसके बेसिस पे वो कोई डिसीजन दे सकते हैं। So its order is final and not appealable in the court, ठीक है। तो नीड क्या है, तो पहला हाई बर्डन है कोर्ट्स के ऊपर, ठीक है, जिसकी वजह से जस्टिस, इफेक्टिव जस्टिस डिलीवरी में बहुत टाइम लग रहा है। तो उसको इंश्योर करने के लिए या उस पेंडेंसी को कम करने के लिए या फिर फास्टर जस्टिस के लिए हम लोग ए डी आर का रास्ता ले सकते हैं। Next, to provide socio economical and political justice and maintain integrity in the society. तो जस्टिस डिलीवरी जो है वो इकोनॉमिकल रहे या जो सोशियो इकोनॉमिकल बैकवर्ड पीपल है उनकी भी आवाज सुनी जाए, तो उनके लिए एक बहुत अच्छा जरिया हो सकता है A D R. Next, to achieve justice and free legal aid under article thirty nine A of D P S P. Next advantage क्या है, तो लेस टाइम कंज्यूमिंग है, कॉस्ट इफेक्टिव है, free from technicality of court. तो कोर्ट में जैसा भी बताया था इंडियन एविडेंस एक्ट है एटीन सेवेंटी टू का, ठीक है, उसके अंदर फैसले नहीं सुन, मतलब उस, उसके हिसाब से काम नहीं होता, ठीक है। प्रोसेस जो है काफी इनफॉर्मल होता है और इजी टू अंडरस्टैंड है, यहाँ पे आपको कोई एडवोकेट ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। People are free to express themselves and can reveal true facts, ठीक है। Next, there are also chances of restoring relationship back, ठीक है। जब भी आप नेगोशिएट कर रहे होते हो तो अब आपके पास बेटर अपॉर्चुनिटी होती है कि अगर कोई ऐसा दो पार्टीज जिनके बीच में रिलेशनशिप जो है थोड़ा डिस्कॉर्डियल हो गया है, ठीक है, तो उसको वापस ठीक करने का चांस होता है। And lastly to maintain good relationship between the parties, ठीक है, जब आप नेगोशिएट करोगे तो आप दूसरे के भी पॉइंट ऑफ व्यू समझने की कोशिश करोगे, ठीक है, तो एक तरीके से हो सकता है कि आफ्टर नेगोशिएशन एक ज्यादा बेटर रिलेशनशिप बन जाए। नेक्स्ट लिमिटेशन की बात करें तो आर्बिट्रेशन अवार्ड is binding, ठीक है, तो अभी हमने देखा ए डी आर के जो चार पांच मैकेनिज्म थे उनमें से एक जो था ए डी आर आर्बिट्रेशन, उसका जो अवार्ड है बाइंडिंग होता है, ठीक है, that is decision final is final, thus lack the ability ability to appeal the decision. Similarly लोक अदालत का भी जो डिसीजन होता है वो फाइनल होता है। तो ये कुछ इश्यूज हो सकते हैं कि एक बार कोई पार्टी अगर एग्रीमेंट में आ जाती है कि आर्बिट्रेशन से सॉल्व करेंगे तो हो सकता है कि उसका डिसीजन उसके खिलाफ आ जाए और फिर उसके पास अपील करने का कोई चांस ना बचे। Next, little or no checks on power imbalance, ठीक है, कई बार हो सकता है कि जो थर्ड पार्टी है वो ज्यादा इन्फ्लुएंस हो जाए किसी से। Next, cross cultural language barrier, जो कि ए डी आर को अफेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कोर्ट के अंदर तो डेफिनेट प्रोसीजर है कि आपको उस स्पेसिफिक लैंग्वेज के अंदर ही अपना केस जो है उसको बताना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ ए डी आर में नहीं है provision. Next, lack of compulsion, as no party has can be compelled to continue negotiating, मतलब पार्टीज कभी भी बाहर आ सकती है नेगोशिएशन में से, तो उस सेंस में ए डी आर जो है वो इफेक्टिव टूल नहीं रहता जस्टिस के, क्योंकि कभी कभी पार्टीज को लगता है कि उनके खिलाफ फैसला जा रहा है तो वो बाहर आ जाते हैं, ठीक है, तो टाइम कंज्यूमिंग भी हो जाता है उस सेंस में और जस्टिस भी डिलीवर नहीं हो पाता। And lastly lack of awareness, तो अभी सबसे बड़ा इश्यू ही यही है कि लोगों में अवेयरनेस नहीं है ए डी आर के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट वे फॉरवर्ड क्या कर सकते हो, तो पहला तो सबसे मेन काम, सबसे मेन इश्यू पे काम करो, अवेयरनेस बढ़ाओ, जुडिशियल ऑफिसर्स को ट्रेन करो, जो ह्यूमन रिसोर्स कैपेबिलिटी है उसको डेवलप करो, मीडिएशन सेंटर्स एस्टेब्लिश कर सकते हैं साइड बाय साइड कोर्ट्स, ठीक है, कि वहां पे आके लोग रेफर कर सकें। हम कुछ ऐसे कोडिफिकेशन कर सकते हैं लॉ में बेस्ड ऑन which जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं they can understand कि किस केस को ए डी आर में रेफर करना चाहिए, ठीक है। Further A D R decision should be made binding upon all parties, which is not the case at present. तो ये कुछ स्टेप्स लिए जा सकते हैं जिसके थ्रू हम लोग इंश्योर कर सकते हैं कि A D R remains as an effective tool of justice delivery, ठीक है। तो उतना ही था ए डी आर के अंदर, इसमें किसी को कुछ ऐड करना है क्या? ऑलराइट, नेक्स्ट पे चलते हैं। सो नेक्स्ट, अब ए डी आर पढ़ लिया, अब ए डी आर के ऊपर एक नया डेवलपमेंट हो रहा है जस्टिस डिलीवरी में, which is online dispute resolution, ठीक है। तो अभी न्यूज में क्या था, नीति आयोग ने एक रिपोर्ट रिलीज किया था called designing the future of dispute resolution, the O D R policy plan for India. तो ये इंपॉर्टेंट, ये पता होना चाहिए रिपोर्ट वगैरह का नाम, इस टाइप के आंसर्स में डायरेक्टली आप कोट कर सकते हो इसको। तो ओ डी आर क्या है, इन सिंपल से in simple terms it is use of I C T technology to resolve the dispute outside the public court system. So it is more than e alternate dispute resolution because it can include resolution of dispute through A I और मशीन लर्निंग। ठीक है, तो हमने रिसेंटली भी देखा था कि उस पिछले कुछ आर्टिकल्स में कि ए आई के बारे में बात हो रहा था जस्टिस डिलीवरी के अंदर। तो आइडिया क्या है ओ डी आर के पीछे? तो एक तो कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा, कन्वीनियंट रहेगा, एफिशिएंट रहेगा, ठीक है, because O D R can be customize according to the needs of the institution, ठीक है। सो उस सेंस में हम लोग एक कस्टमाइज प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हैं which can limit uncon unconscious bias that result from human interaction, ठीक है। कई बार केसेस में ऐसा देखा गया है कि जो करेक्ट केस रेफर करना चाहिए था जुडिशरी को, वो केस रेफर ही नहीं किया गया। If you remember, lock bank एक शायद ग्रेचुटी को लेके, टीचर्स की ग्रेचुटी को लेके एक केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो जजमेंट दे दिया, ठीक है, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज देखा कि ऑलरेडी उन्होंने एक केस में एक जजमेंट दिया हुआ था, तो वो जो उन्होंने प्रेजेंट जजमेंट जो दिया था वो उसके अगेंस्ट जा रहा था या उल्टा जा रहा था, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट देने के बाद रियलाइज किया था कि ये हमसे गलती हुई है, ठीक है। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उस चीज को रेक्टिफाई किया था, ठीक है। तो हो सकता था कि अगर वो ए आई उनको पहले से ही वो केस बता देता कि ये वाला केस रेफर करना चाहिए था इस केस में, तो मे बी शायद वो गलती नहीं होती, ठीक है। मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हम लोग जो टर्म इस्तेमाल करते हैं कि कई बार गलत जजमेंट चला जाता है, ठीक है, तो मिसकैरेज ऑफ जस्टिस ना हो, तो इस टाइप के कीवर्ड्स आपके आंसर में रिफ्लेक्ट होने चाहिए, मिसकैरेज ऑफ जस्टिस, ठीक है। Next, more than merely method to resolve dispute, ठीक है। तो क्या क्या चीजें में हेल्प कर सकता है? Legal health promotion, dispute avoidance, legal guidance, dispute containment and out of court settlement, ठीक है, और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, इन सब मेथड्स में हेल्प कर सकते हो। तो ये देख सकते हो O D R, A D R and court. Court का जो फंक्शनल सिंपली लिमिटेड है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पे, ठीक है। ओ डी आर इन सबसे ऊपर जाता है। फर्दर पेंडेमिक के दौरान हम लोगों ने देखा था कि बहुत सारे जो जुडिशरी के ऊपर केसेस का बर्डन हो गया था और इफेक्टिव हमारे पास कोई सिस्टम नहीं था जिससे हम लोग, क्योंकि बहुत सारे इसके कोर्ट्स के अंदर इतना एडवांस आई सी टी डिप्लॉयमेंट नहीं था, जिसके चलते केसेस को प्रोसीड करने में बहुत टाइम लगा था, ठीक है। मे बी अगर हमारे पास ओ डी आर सिस्टम पहले से होता तो we could have easily dealt with those rising cases, ठीक है। सो ओ डी आर बेसिकली हेल्प क्या करेगा, रिड्यूस कर सकता है लिटिगेशन बर्डन, ठीक है। It can suggest possible solution, ठीक है। तो हम ए आई और एम एल का इस्तेमाल करके डेटा फीड कर सकते हैं और उस डेटा के थ्रू हमें पॉसिबल आउटकम्स या पॉसिबल सोल्यूशंस बता सकता है, ठीक है। तो चैलेंजेस क्या है ओ डी आर के अंदर? पहला डिजिटल लिटरेसी, ठीक है। Out of seven hundred and forty three million internet subscriber, internet rural penetration is only thirty two percent, ठीक। तो एक पर यूनिट एरिया में कितने लोग इंटरनेट यूज कर रहे हैं, तो सपोज अगर सौ लोग हैं एक एरिया में तो केवल बत्तीस लोग इंटरनेट यूज कर रहे हैं रूरल के अंदर, ठीक है, which is almost one third of urban penetration, ठीक है। तो एक स्पेशियल डिवाइड है, मतलब जोग्राफिकल डिवाइड कह सकते हो कि रूरल में जो इसका पेनिट्रेशन है वो वन थर्ड है एज कम्पेयर टू अर्बन, तो वो एक इश्यू है, ट्राई डेटा बोल सकते हो। डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, ठीक है, लोगों के पास स्मार्टफोन का एक्सेस नहीं है या इंटरनेट कनेक्शन नहीं है उतना proper. Next, divide in access to technology, ठीक है, जेंडर डिस्पैरिटी भी इस चीज में देखने को मिलती है कि women constitute only one third of the internet user. So ये सब ट्राई का डेटा है, तो आप कोट कर सकते हो। ये जनरली कहीं पे भी जो डिजिटल इश्यूज आएंगे ना वहां पे आप ये डेटा कोट कर सकते हो। सो नेक्स्ट ऑपरेशनल इश्यूज क्या है, तो पहला प्राइवेसी और कॉन्फिडेंशियलिटी कंसर्न है कि आप अगर कुछ ऑनलाइन सिस्टम यूज कर रहे हो तो हो सकता है कि उसमें हैकिंग हो जाए और आपका कॉन्फिडेंशियल डेटा जो है लीक हो जाए। Difficulty in enforcing O D R outcomes, ठीक है, तो there is a legal vacuum in mediation process that are not initiated by courts, ठीक है, तो ओडीआर का इस्तेमाल करना भी हो सकता है कि मुश्किल हो because of legal vacuum, ठीक है। बहुत सारे हमारे इंस्टीट्यूशन है मे बी वो जानते नहीं हो इसको यूज करना, या उनको ट्रेनिंग देने में बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, आर्चिक लीगल प्रोसेसेस, तो अभी भी बहुत सारे जो गवर्नमेंट है, ठीक है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो सेंट्रल गवर्नमेंट के कुछ offices, still require parties to attach a copy of e stamp certificate, ठीक है, तो अभी भी वो पुराने जो नियम है अभी भी हम चला रहे हैं, तो उनको भी रैशनलाइज करने की जरूरत है। Next, shortage of competent neutral, ठीक है, इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी वगैरह की कमी है जो कि एडीआर के अंदर हम इस्तेमाल कर सकें, तो उनकी भी कमी है, which renders effective deployment of O D R mechanism quite cumbersome. Next, behavioural issue है, lack of awareness, lack of trust है ओडीआर के अंदर, in terms of peoples also and in terms of judiciary itself, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ट्रस्ट की कमी लगती है। नेक्स्ट, अब हम इस चीज को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, तो डिजिटल लिटरेसी बढ़ाओ, ग्रेटर एक्सेस दो टेक्नोलॉजी का, एक्सपेंड करो करंट कैपेसिटी, ठीक है, आप इंडिविजुअल्स को ट्रेन करो, इंक्रीज करो ह्यूमन रिसोर्स का, सॉरी इंश्योर करो प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन। जो एडीआर मैकेनिज्म हमने बात करी थी, ठीक है, तो हम कंपनीज बना सकते हैं जो कि इंटरप्रेटर्स प्रोवाइड करे, सॉरी आर्बिट्रेटर्स प्रोवाइड करे या मीडिएटर्स या कंसिलिएटर प्रोवाइड करे, एंड उन लोगों को पता हो कि कैसे ओडीआर यूज कर सकते हैं, ठीक है, सो वो कर सकते हैं, एनहांस कर सकते हैं public trust by creating awareness, and lastly Suitably regulating O D R mechanism, ठीक है, तो कोडिफाई कर सकता है हमारा गवर्नमेंट जो है उस चीज को by bringing हम bringing in some kind of legislation, ठीक है, तो कोडिफाई हो सकता है। तो ओडीआर रेडीनेस की बात करें इंडिया के क्रॉस, तो अभी एग्जीक्यूटिव में R B I release an O D R policy for digital payments, ठीक है, एम एस एम ई के लिए एक समाधान पोर्टल लेके आए थे, ठीक है, तो समाधान पोर्टल क्या है, इसके अंदर जितने भी एम एस एम ई हैं जो गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ प्रोडक्ट सप्लाई किए हैं और अगर उनको गवर्नमेंट से प्रॉपर टाइम पे पैसा नहीं आया तो they can go to Samadhan portal for resolution of that issue. Legislative aspect की बात करें तो legislative backing for O D R, for A D R aspect of O D R, ठीक है, तो वो भी अभी एफर्ट ले रही है गवर्नमेंट, बट अभी भी लैग कर रहा है, ठीक है। हाउएवर अभी रिसेंटली इंडिया ने एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट साइन किया था, ये पता होना चाहिए, United Nation United Nation Convention on International Settlement Agreement resulting from mediation, also known as Singapore Convention, ठीक है, ये याद रखना, इंडिया ने दो हज़ार अठारह में साइन किया, ठीक है। तो अब इसको रैटिफाई करेगा, I think कर भी दिया है शायद इसको, uh, एक बार चेक कर लेना, I am not very sure. Arbitration पे तो रिसेंटली किया था, मे बी कंसिलिएशन पे भी आ गया, मीडिएशन पे शायद बात चल रही है। uh, इसके अलावा जुडिशियल एस्पेक्ट में देखेंगे तो ई कोर्ट का सिस्टम आ गया, ई लोक अदालत का सिस्टम आ गया और जस्टिस डिलीवरी, ठीक है। तो ये ऑलरेडी कुछ प्रोसेस है जो चल रहे हैं, बट स्टिल अभी बहुत एरिया या बहुत लेंथ तक ओडीआर को इम्प्लीमेंट करना अभी बाकी है, ठीक है। सो विद that जो जस्टिस वाला जो पार्ट है वो हम लोगों ने कर लिया। अब नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं, इलेक्शंस इन इंडिया, ठीक है। Again very important topic from the perspective of mains, ठीक है। uh, बहुत सारे की टॉपिक्स है इसके अंदर, जैसे आर पी ए वगैरह हो गया, वो सब आ जाएंगे, ठीक है। तो अभी लार्जली एक कोट है ये, while politics is the art and practice of dealing with political power, election is the process of legitimization of such power, ठीक है। तो एक कोट है, आप इस टाइप का इंट्रो में, कंक्लूजन में, मतलब मोरली ज़्यादा बेटर तो इंट्रो में ही ठीक रहेगा, ये इंट्रो में इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, कि इलेक्शन की इंपॉर्टेंस क्या है। इनफैक्ट डेमोक्रेसी के अंदर election is sine qua non, ठीक है। किसी भी डेमोक्रेसी को फ्लरिश करने के लिए free and fair elections are the prerequisite, उसके बिना कोई डेमोक्रेसी थ्राइव नहीं कर सकता, ठीक है। So that's how important elections are. So एक बार ब्रॉडली पॉइंटर्स देख लेते हैं क्या क्या रोल है इलेक्शन का इन डेमोक्रेसी।
तो पहला, make responsible and accountable government. Next, change of leadership, participation of political party, continuation of democracy, symbolic nationalism and patriotism, ठीक है। सेल्फ करेक्टिव सिस्टम है। सेल्फ करेक्टिंग मतलब कि अगर कोई पार्टी लोगों की बात नहीं सुनती है तो फिर लोगों के पास पावर है कि उसे पावर में से निकाल देंगे, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल ले लो, जैसे नाइनटीन सेवेंटी फाइव की नेशनल इमरजेंसी का एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, कि वो इमरजेंसी अनकॉल्ड फॉर थी और उसके अंदर हमने देखा था कि एक लार्ज स्केल पे ह्यूमन राइट वायलेशन भी हुआ था, जिसका रिजल्ट था कि जब next election I think seventy seven या सेवेंटी एट में जब इलेक्शन हुए थे तब कांग्रेस को बाहर कर दिया था लोगों ने, ठीक है, और एक नई पार्टी पहली बार सेंटर पे आई थी, ठीक है, जनता दल की गवर्नमेंट बनी थी, तो पता होना चाहिए। Next, facilitate political and social and political integration, ठीक है, जब भी इलेक्शन होता है तो पूरे स्टेट में या पूरी कंट्री में इलेक्शन होता है, तो उससे पूरे कंट्री के लोग जो वो लिंक होते हैं। Next, taking ownership of democratic process through expressing partisanship and alienation from political community, and lastly maintaining legitimacy, ठीक है, एक गवर्नमेंट के पास क्या पावर है या वो कैसे लेजिटिमेट है, ये इलेक्शन से वो जीत कर आती है तभी डिसाइड होता है, ठीक है। जहां पर इलेक्शन प्रॉपरली नहीं हो रहे तो वहां पे गवर्नमेंट भी लेजिटिमेट नहीं है। तो ये होता है रोल इलेक्शन का डेमोक्रेसी में। अब इश्यू क्या है, तो इश्यू को आप ये थोड़ा शॉर्ट फॉर्म है, इसके थ्रू याद रख सकते हो। तो फोर मतलब इसको ऐसे याद रख लेना, एम सी करके, ठीक है, four M C three C, ठीक है। फोर एम एम क्या है, तो muscle, money, media and misuse of government machinery, ठीक है। तो ये चीज देखने को मिलती है कि जैसे इलेक्शन होते हैं तो C B I, E D का रेट बढ़ जाता है, ठीक है। कई बार हम देखते हैं कि जो स्टेट स्टेट के अंदर भी बात करो तो स्टेट की जो एजेंसी होती है, स्टेट की जो पुलिस होती है, they are misuse to create और to file false cases against opposition, ठीक है। तो ये नेशनल लेवल पे भी देखने को मिलता है, स्टेट लेवल पे भी देखने को मिलता है। तो याद रखना फोर एम क्या है इश्यूज। फिर थ्री सीज क्या है, थ्री सीज है क्रिमिनलाइजेशन, कास्टिज्म और कम्युनलिज्म, ठीक है। क्रिमिनलाइजेशन मतलब कि उसमें क्रिमिनल एलिमेंट्स you घुस गए हैं, या फिर जो एग्जिस्टिंग लोग हैं वो क्रिमिनल तरीके से स्टेट मशीनरी को इस्तेमाल कर रहे हैं। नेक्स्ट कास्टिज्म है और कम्युनलिज्म है, मतलब बाहर की कंट्रीज में ये केवल दो ही होता, क्रिमिनलाइजेशन, कम्युनलिज्म, बट इंडिया में कास्टिज्म भी एक एस्पेक्ट जुड़ जाता है, ठीक है। सो ये शॉर्ट फॉर्म ऐसे याद रख लेना, four M three C of election issues.
नेक्स्ट uh, इसके अंदर हम बात करते हैं तो रिफॉर्म्स क्या क्या किए गए हैं अभी तक, ठीक है। प्रमोटिंग uh, ट्रांसपेरेंसी के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स लाए गए हैं, mandatory declaration of income sources बोला गया है आर पी ई के अंडर। इंक्रीजिंग वोटर पार्टिसिपेशन के लिए वोटर्स की एज जो है वो लोअर कर दी गई है। पहले वो वोटिंग एज जो थी वो अठारह थी, सॉरी पहले ये वोटिंग एज जो थी वो इक्कीस थी, तो इसको रिड्यूस कर दिया गया टू एटीन, ठीक है। वोटिंग थ्रू पोस्टल बैलेट्स, ठीक है, पोस्टल बैलेट्स तो नहीं, अब तो ई वी एम हो गया, तो ये चीज करेक्ट कर लेना, ठीक है, ई वी एम्स हो गया अब। और अभी recently Election Law Amendment Bill twenty twenty one आया है, जिसके अंदर हमने बात करी है कि we can use Aadhaar linking with voter I D, ठीक है। तो इसमें एक इशू ये भी देखने को मिल रहा था इलेक्शंस में कि डुप्लीकेशन हो रहा था, ठीक है, कि सपोज एक इंडिविजुअल है वो let's say U P से बिलोंग करता है, ठीक है, let's say उसका नेटिव प्लेस यू पी में है, वो यू पी में भी इलेक्शन कार्ड बनवा लेता है और let's say वो रह रहा है दिल्ली में, तो प्लेस ऑफ रेजिडेंस में भी वो इलेक्शन वोटर आईडी कार्ड बना रहा था और दोनों जगह से वोट डालने को एलिजिबल था, ठीक है। तो ये एक इश्यू था, उसको रिजोल्व करने के लिए हम एक यूनिक आईडी से इसको लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो आधार से हम लिंक करने की बात करें, but it is not only Aadhaar, किसी और डॉक्यूमेंट से भी आप लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट बिल जो है उस उसके थ्रू गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके अलावा हम लोग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, ये वे फॉरवर्ड में आ जाएगा, ठीक है, to prevent voter fraud. Next एक और इशू है, uh, अभी करंटली जो लिमिट है वो I think शायद चौहत्तर लाख की है शायद लोकसभा इलेक्शन के लिए, बट ये जो लिमिट इलेक्शन कमीशन ने या जो गवर्नमेंट ने सेट कर रखी है ये बहुत अनरियलिस्टिक लिमिट है, ठीक है। करंटली छोटे से छोटा आ, कोई भी इंसान जो खड़ा होता है वो जनरली इससे ज्यादा ही एक्सीड कर जाता है उसका स्पेंडिंग, ठीक है। तो वो जनरली छुपाने में मजबूर होता है फिर तो इस शायद स्पेंडिंग लिमिट को अगर हम बढ़ा दें तो मे बी शायद लोग ज्यादा जेन्युइनली अपना जो स्पेंडिंग है उसको डिक्लेयर करेंगे। Next, leveraging technology to strengthen voting process, तो इसमें हमारे पास ई वी एम है और नोटा मशीन है, इसके अलावा वी वी पैट है, voter verifiable paper audit trail, इसको भी इलेक्शन कमीशन ने लॉन्च किया। इसके अलावा preserving the sanctity of election, तो enactment of anti defection law लाया कि चुनने के बाद कई बार लोग जो है धोखा देते थे लोगों को और दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेते थे, तो उसके लिए एंटी डिफेक्शन लॉ है। प्रोसिक्यूशन ऑफ पॉलिटिशियंस है, ठीक है, creating a level playing field by model code of conduct, ceiling on expenditure, restriction on exit poll, ठीक है। तो ये स्टेप्स करंटली गवर्नमेंट ले चुकी है, ठीक है। अब क्या क्या स्टेप्स ले सकती है, ठीक है, कैसे हम फ्री और फेयर इलेक्शन एक्चुअली लेटर और स्पिरिट में ला सके। करंटली अगर हम बात करें तो इंडिया को फंक्शनल डेमोक्रेसी बोल फंक्शनल डेमोक्रेसी बोलते हैं, मतलब या प्रोसीजरल डेमोक्रेसी बोला जाता है पॉलिटिकल साइंस में, इन the sense कि हमारे सिर्फ इलेक्शन ही है, हमारी सोसाइटी is not democratic, ठीक है। जैसे अंबेडकर का कोट भी था कि democracy is the top soil of India, ठीक है, कि डेमोक्रेसी सिर्फ ऊपर ऊपर तौर पे दिखती है, हम एक्चुअली में सोसाइटी लेवल पे डेमोक्रेटिक नहीं है, और जिसका इम्प्लीकेशन या जिसका मैनिफेस्टेशन हमें इलेक्शन में भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कुछ इश्यूज है। नेक्स्ट वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, तो हम इलेक्शन को थोड़ा पार्टिसिपेटरी बना सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं representation of youth and women, ठीक है, अवेयरनेस कैंपेन्स के थ्रू, ठीक है, उनको टारगेट कर सकते हैं, फाइनेंशियल ट्रांसपेरेंसी बढ़ा सकते हैं। तो जो बोला था कि अनरियलिस्टिक स्पेंडिंग लिमिट है उसको थोड़ा रैशनलाइज करने की जरूरत है, जिससे अपने आप ही लोग फिर डिक्लेयर करें अपना financial spending. Next, intra party democracy हम इंश्योर कर सकते हैं कि विद इन पार्टी या जो पार्टीज है खुद अपने आप में डेमोक्रेटिक हो। तो इसमें एक केस इन पॉइंट है जर्मनी का एग्जाम्पल। जर्मनी में पॉलिटिकल पार्टीज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला हुआ है, ठीक है, तो उनको उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वर्क करना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट, डीक्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, ये उसमें जो क्रिमिनलाइजेशन हो रहा है उसको हम लोग कम करें। Next, adjudication of election dispute, तो केसेस हमारे जुडिशरी में लंबे समय तक पेंडिंग रहते हैं और उसको अगर हम एड्रेस करते हैं, ठीक है, कि जो पेंडिंग केसेस है अगर उनको फटाफट से रिजॉल्व करेंगे तो मे बी हम इलेक्शन जो डिस्प्यूट है उसको भी बेटर तरीके से रिजॉल्व कर पाएंगे। रिव्यू एंटी डिफेक्शन लॉ, तो अभी भी हम देख रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग लार्ज स्केल पे हो रही है। अभी रिसेंटली एग्जांपल आप टी आर एस का तेलंगाना में ले सकते हो, जहाँ पे कांग्रेस के जितने भी टू थर्ड से ज्यादा एम एल ए थे वो एक ही साथ पार्टी छोड़कर टी आर एस में मर्ज हो गए थे। सिमिलरली बी एस पी के कुछ लीडर्स थे वो सारे के सारे राजस्थान में कांग्रेस में जाके मिल गए। तो लार्ज स्केल पे अभी भी ये इशू चल रहा है। Next, better conducting and management of election by putting restriction on opinion poll, proliferation of candidate, introducing totalizer machines, ठीक है। तो ये कुछ इश्यूज ला सकते हैं जिससे काउंटिंग जो है वो ज्यादा फेयर हो सके। इसके अलावा हम लोग पॉलिटिकल पार्टीज को प्रॉम्प्ट कर सकते हैं कि वो डिस्क्लोजर अपना खुद से करें, ठीक है, मतलब अपनी अपनी वेबसाइट पे डालें या फिर किसी एक थर्ड पार्टी वेबसाइट पर डालें कि हम लोग इतना स्पेंडिंग कर रहे हैं, ठीक है। कई बार वो अपना स्पेंडिंग डिक्लेयर करने में बहुत टाइम लगा देते हैं। Next, penalise party for not reporting donation. तो कई बार पार्टीज क्या करते हैं, या तो डिक्लेयर ही नहीं करती है डोनेशन, और अगर कभी करती है तो इसमें भी मिस रिपोर्टिंग कर देती है, ठीक है, या गलत रिपोर्ट कर देती है। तो उनको पीनलाइज करो पॉलिटिकल पार्टीज को, ठीक है। सो, इससे होगा क्या, इससे फाइनेंशियल ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, पब्लिक स्क्रूटनी बढ़ेगी, ठीक है। तो इससे लोगों को भी पता रहेगा कि पैसा कहाँ से आ रहा है, और पैसा अगर आ रहा है तो फिर पार्टी किसको फेवर करेगी, ठीक है। तो ये कुछ आइडियाज हैं जो हम इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। अब कुछ और फैक्ट देख लो, तो ए डी आर की रिपोर्ट के ऊपर ये था, मतलब Association for Democratic Reform, जो कि एक एन जी ओ है जो कि स्क्रूटिनाइज करता है डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज को, ठीक है। तो उसने ये बेसिकली पता लगाया था, उसकी रिपोर्ट है ये, कि B J P receive four times more donation than all national parties combined, ठीक है। जितनी भी नेशनल, टोटल I think आठ नेशनल पार्टीज है हमारे पास, और उन आठ नेशनल पार्टीज में से मतलब बी जे पी को हटा दो तो बाकी सात का जो जितना फंडिंग उनको आया था इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू या डोनेशंस के थ्रू, उसका चार गुना बी जे पी ने रिसीव किया, ठीक है। तो इस टाइप के जो प्रॉम्प्ट डिस्क्लोजर है ये होने चाहिए गवर्नमेंट पॉलिटिकल पार्टीज की ओर से। इसके अलावा political parties can be brought under R T I, ठीक है, आप डायरेक्ट इंफॉर्मेशन सीक कर सकते हो। जब पॉलिटिकल पार्टीज को बेनिफिट मिलता है, ठीक है, जैसे कि उन्हें फ्री एयर टाइम मिलता है दूरदर्शन के ऊपर, ठीक है, उनको फ्री फ्री इलेक्टोरल रोल्स मिलते हैं, ठीक है, मतलब इलेक्टोरल जो पेजेस होते हैं उनको वो सब भी प्रोवाइड किया जाता है, यानी वो स्टेट से कुछ ना कुछ ले ही रही हैं बेनिफिट्स, तो they should come under R T I, ठीक है। तो ये कुछ हम चीजें कर सकते हैं to ensure free and fair election. तो that's all in this article. इसमें किसी को कुछ ऐड करना है क्या?
हाँ, दिनेश गोस्वामी कमेटी का मेंशन आ गया क्या ऊपर?
नहीं, वो एक्चुअली आगे आएगा, बट हाँ करेक्ट, सही है, दिनेश गोस्वामी कमेटी ले सकते हो,
हम्म, और एक और शायद इश्यूज में पेड न्यूज और फेक न्यूज डाल सकते हो। अभी शायद सी जे आई ने भी काफी वॉइस आउट करा है ये चीज।
करेक्ट। ये I think आगे वाले आर्टिकल्स में और आएगा, तो वहां पे देख लेते हैं।
अच्छा।
मतलब ये पूरा इलेक्शंस के ऊपर ये वाला चैप्टर, तो इसमें अलग अलग लेवल पे देखते हैं। तो नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। So this would be the last article for the day, criminalization of politics, ठीक है। तो ये अगेन ए डी आर का डेटा है, ठीक है। तो ये ए डी आर का नाम लिखकर ये डेटा फटाफट आप चेप सकते हो, या अगर आपके पास कोई भी डेटा है तो आप सिंपली ए डी आर का नाम लिख के डाल सकते हो, because A D R बहुत थरो रिसर्च करता है इलेक्शन के अंदर, ठीक है। तो अभी ये जो हमारी सेवनटीन लोकसभा है, इसमें forty three percent of M Ps have some form of criminal record, ठीक है, which is highest of all time. और ये जो फिनोमेना है, this has been consistently increasing in the last three election, मतलब लोकसभा के लास्ट तीन इलेक्शन जो हुए उसके अंदर ये इलेक्शन ऑन इलेक्शन बेसिस, ठीक है, जो नंबर ऑफ क्रिमिनल्स हैं वो बड़े हैं, ठीक है। ऑल्दो प्रूवन क्रिमिनल रिकॉर्ड होना अलग बात है, मतलब कन्विक्टेड होंगे तो वो तो फिर जेल में ही जाएंगे, वो तो फिर इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे, लेकिन इनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस है। And out of these forty three percent, twenty nine percent have serious criminal records, ठीक है। Serious criminal records include charges of murder, rape, तो इस टाइप के मेजर एलिगेशंस हैं इन लोगों के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट, सो अभी ए डी आर का ये रिपोर्ट था, ठीक है, तो ये डेटा मैंने बता दिया, तो ये वाला डेटा कोट कर सकते हो। आगे चलते हैं, CRIMINALIZATION OF POLITICS. तो इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। एक नैरो सेंस में कि डायरेक्टली क्रिमिनल्स जो है वो लेजिस्लेचर के अंदर चले जा रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट होकर चले जा रहे हैं, ठीक है, जो हिंदी में कहते हैं बाहुबली नेता हैं। तो ऐसे मसल मैन जो है they are being recruit recruited by political parties और रोप्ड बाय पॉलिटिकल पार्टीज, और फिर लोग भी उनको चुनकर भेज रहे हैं, ठीक है। तो प्रॉबेबली एक तो ये इश्यू है, ठीक है। uh, दूसरा या फिर एक और इसी के अंदर, इसी नैरो मीनिंग के अंदर कई बार पॉलिटिशियंस खुद क्रिमिनल मीन्स इस्तेमाल करने लगते हैं। जैसे अभी हमने रिसेंटली केस देखा था महाराष्ट्र के अंदर फोन टैपिंग करवाने लगे थे वो अपोजिशन लीडर के, ठीक है। तो इस टाइप के क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स वो फॉलो करने लगते हैं, ठीक है, पॉलिटिशियंस खुद। नेक्स्ट, अगर वाइडर सेंस में बोले तो this can be referred to interference of criminal in politics either directly और indirectly, like financing any candidate, ठीक है, और उनके थ्रू फिर अपने जो गोरख धंधे हैं उनको करवाना, ठीक है, लाइक कॉन्ट्रैक्ट किलिंग और बूथ कैप्चर या प्रोवाइडिंग their muscle power, ठीक है। तो इस तरीके से आप CRIMINALIZATION को देख सकते हो हमारे कंट्री के अंदर, ठीक है। सो, आगे जाने से पहले वो जो हमने फोर एम थ्री सी देखा था, मसल, मीडिया और misuse of governance and money, ठीक है, वो यहाँ पर भी लगेगा। नेक्स्ट, लैक ऑफ गवर्नेंस, ठीक है, अभी हमारे जो ई सी आई है वो शायद वो इतना इफेक्टिवली, uh, कई बार उसको बोलते हैं कि it's a toothless tiger, ठीक है, कि बस शक्ल में ही वो टाइगर जैसे लगता है, उसके पास काटने की कोई शक्ति नहीं, ठीक है, तो उसके पास इफेक्टिव पावर ही नहीं है कि वो लॉस को प्रॉपरली गवर्न कर सके, ठीक है। Next, division in Indian political system. हमारा सोसाइटी जैसा बोला था कि democracy is the top cell of India, तो हमारी सोसाइटी डेमोक्रेटिक नहीं है, उसमें बहुत सारे फॉल्ट लाइन्स है along caste lines, class lines, religious lines, ठीक है। तो वही fault lines they also manifest themselves into the political system. Next, judicial pendency है, तो हमने देखा ये तिरेपन, तैंतालीस परसेंट जो क्रिमिनल केसेस हैं ये कहीं ना कहीं इसकी वजह से हो सकता है कि जुडिशरी टाइम पर रिजॉल्व ही नहीं कर पा रही है ऐसे इश्यूज को। इसीलिए कई बार देखा गया है कि ऐसे लोग, हो सकता है कि वो इनोसेंट हो, ठीक है, बट स्टिल जुडिशरी अपना पार्ट नहीं प्ले कर पा रही है, जिसके चलते ऐसे लोग पहुंच जा रहे हैं, ठीक है, लेजिस्लेचर के अंदर। तो इनफैक्ट एक रिकमेंडेशन ये भी था कि हम लोग जो है इसके अंदर जो इलेक्शन बेस्ड एक ट्राइब्यूनल अलग बना दें, ठीक है, जहाँ पे ये नेताओं के खिलाफ जो केसेस हैं उनको सुना जाए, ठीक है, ताकि उनका फास्ट डिस्पोजेबल हो सके, ठीक है। आगे जाने से पहले सुप्रीम कोर्ट के कुछ वर्डिक्ट्स देख लेते हैं इस, इस CRIMINALIZATION OF POLITICS की तरफ। तो पहला केस था Union of India versus A D R, ठीक है, वो एन जी ओ की जिसकी अभी हमने बात करी थी। तो दो हज़ार दो का ये केस था, उसमें वो बोला था electors have the fundamental right to know about the antecedents of candidates contesting election to hold public office, ठीक है। तो इसके इसको इश्यू करने के लिए हमारा जो आरपीआई इसका अमेंड भी किया गया था, तो उसमें प्रोविजन होते हैं जहाँ पे एक कैंडिडेट को अपने खिलाफ जितने भी केसेस होते हैं वो बताने पड़ते हैं, ठीक है। Then P U C L again एक इंपॉर्टेंट एन जी ओ है, ठीक है, जो नेशनल इमरजेंसी के दौरान निकल कर आया था। तो उसके केस में ये चीज बोला गया था कि under section thirty three B which will be nullified nullified the decision in A D R case was challenged, ठीक है। तो thirty three B was held unconstitutional and void as it infringed the right to uh, elect right of electors to know, ठीक है, कि इलेक्टर्स हैं या जो लोग वोट डालने वाले हैं उनको पता होना चाहिए क्या एंटीसीडेंट है, तो उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया था। मतलब ये चीज बोला था कि हाँ, people have the right to know about criminal antecedent. Then एक और लैंडमार्क जजमेंट था, इसके बारे में पता होना चाहिए, Lily Thomas versus Union of India case. इसमें ये चीज बोला गया था कि अगर कोई पर्सन है जो कि इलेक्ट होने की कोशिश कर रहा है टू एनी लेजिस्लेचर, तो अगर उसके खिलाफ दो साल से ज्यादा का कोई इम्प्रिजनमेंट सेंटेंस और he has been convicted in in offence जहां पे दो साल से ज्यादा की पनिशमेंट है, then he ceases to be member of the house, ठीक है। तो इसमें कोई पॉलिटिशियन बता सकते हो जिसके इसके चलते एम पी या एम एल ए नहीं बन पाया? कोई एग्जाम्पल है आपके पास?
D Raja, two G Spectra.
A Raja, I think वो तो केस में बरी भी हो गया ना, वो तो केस ही शायद खत्म हो गया। और बाकी एक बार
नहीं, वो तो जेल में जेल में है ना शायद।
नहीं नहीं वो सब बाहर आ गए हैं, कोई भी नहीं फंसा उस केस में। टू टू जी केस में कोई नहीं फंसा, सब लोग बाहर आ चुके हैं।
अच्छा।
तो एक हाँ बाकी हाँ अगर होता तो वो जरूर फंसते। एक एग्जाम्पल ले लो, लालू प्रसाद यादव, ठीक है, चारा घोटाला, तो वो उसमें फंसे हुए इसलिए वो एम एल ए नहीं बन पाए। तो जब तक कन्विक्शन प्रूव नहीं हो जाता तब तक आप रह सकते हो, जैसे कन्विक्शन प्रूव हो गया तो फिर आप जाओगे इसके, मतलब फिर आप बन नहीं सकते एम पी या एम एल ए, ठीक है। नेक्स्ट, स्पेशल कोर्ट बना सकते हैं, ऑल्दो सुप्रीम कोर्ट ने बाद में नेगेट भी किया था इस चीज़ को, लेकिन स्टिल एक uh, हो सकता है आइडिया जिसके थ्रू हम लोग इसको इंश्योर कर सकते हैं। एंड लास्टली ये भी एक और इम्पोर्टेंट केस है, अभी रिसेंट का ही है, तो पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन केस था टू थाउजेंड एटीन में। तो candidates will have to declare their criminal antecedents to E C I before contesting poll, तो ये मैंडेटरी बोल दिया गया था। अभी रिसेंटली भी सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट था जिसमें ये बोला गया था कि पार्टीज should declare कि क्यों उन्होंने एक ऐसे क्रिमिनल एंटीसीडेंट वाले पर्सन को इलेक्ट किया है, उसके पीछे रीजनिंग क्या है, ठीक ठीक है। तो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वगैरह पे बताना पड़ेगा उनको, ठीक है, तो या फिर कुछ न्यूज़पेपर में प्रिंट करें, तो इस टाइप के प्रोविजन डाले गए थे। नेक्स्ट देखते हैं इम्पैक्ट क्या होता है CRIMINALIZATION OF POLITICS का। तो functioning of parliament as a as there is frequent disruption in law making process, ठीक है, CRIMINALIZATION OF POLITICS का ये रिजल्ट होता है। अफेक्ट्स गुड गवर्नेंस या subverts good governance, it it introduces a culture of violence in the society, ठीक है। अब लोगों को पता है कि स्ट्रांग मैन जो है वो डिसीजन मेकिंग कर रहा है, सब लोग फिर आ, ऐसे स्ट्रांग मैन के पास जाने को आ, मजबूर हो जाएंगे और धीरे धीरे ये चीज एक कॉमन प्रैक्टिस बन जाएगी, ठीक है। तो ये हमारे कल्चर में इम्बाइब हो जाएगा, ठीक है, लॉलेसनेस हमारे कल्चर में ही आ जाएगी फिर। Next, affects integrity of public servant, ठीक है, ऐसे क्रिमिनल एंटीसीडेंट के लोग फिर पब्लिक सर्वेंट्स को भी प्रेशराइज कर सकते हैं। And lastly, against the spirit of free and fair election which is sine qua non for democracy, तो उन सब के खिलाफ है। तो ये कुछ इश्यूज हैं। नेक्स्ट वे फॉरवर्ड देखते हैं। तो वे फॉरवर्ड में पहला कुछ इश्यू मतलब हम चीजें ला सकते हैं, like state funding of election हम लोग कर सकते हैं to curb corruption, use of black money, ठीक है। अभी लोग क्या कर रहे हैं, अपना अपना पैसा लेके आ रहे हैं और उसमें भी बहुत ज्यादा डिस्पैरिटी है कि कहीं पे तो कोई तीन सौ करोड़ का मालिक है वो आके इलेक्शन लड़ रहा है और उसके सामने एक पर्सन है जिसके पास शायद कुछ भी ना हो, वो इलेक्शन लड़ रहा है, तो एक पैरिटी नहीं रहती है, ठीक है। तो एक तो वो भी इश्यू रिसॉल्व हो सकता है। दूसरा, ब्लैक मनी का जो यूज है वो उसको खत्म करेगा। फर्दर लॉ कमीशन का रिपोर्ट था जिसमें ये चीज बोला गया था कि certain offences like booth capturing, rigging, intimidation of voters should be added as a ground of disqualification. Next, strengthening law commission, तो उसको टूथलेस टाइगर की जगह टूथ टाइगर बनाए हम लोग, ठीक है, उसको एम्पावर करें so that it can effectively regulate and ensure free and fair election. Behavioural change लाए लोगों में बाय मीन्स ऑफ अवेयरनेस, लोगों को बताएं कि पॉपुलिस्ट पॉलिसी नहीं फॉलो करनी, गिफ्ट्स वगैरह एक्सेप्ट नहीं करने, ठीक है। इसके अलावा वोरा कमेटी एक और इम्पोर्टेंट कमेटी है इस इस रिगार्ड्स में। तो वोरा कमेटी ने बेसिकली CRIMINALIZATION OF POLITICS के ऊपर बोला था और they found that there is a nexus between politicians, criminals and bureaucrats. ठीक है, तो इन्होंने बहुत सारे रिकमेंडेशन दी थी, उसको फॉलो कर सकते हैं, उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं in letter and spirit, so as to ensure कि हमारा क्रिमिनलाइजेशन फ्री पॉलिटिक्स हो या election. Other measures include intra party democracy, fast track court to dispose cases against politician, rejects uh, an amendment can be introduced to reject tickets of politicians with criminal antecedents, and lastly awareness regarding NOTA. ठीक है, या नोटा को could be empowered कि अगर कोई नोटा प्रेस कर रहा है तो वहां पे फिर जितने भी इलेक्टर्स हैं सभी को आ, हम रिजेक्ट कर सकते हैं। ठीक, सो ये कुछ वे फॉरवर्ड है। इसके अलावा कुछ और स्टेप्स जो लिए गए थे रिसेंटली जो शायद हम इंक्लूड कर सकते हैं। एक सी विजिल नाम का ऐप बनाया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, तो इसके अंदर कोई भी आपको इलेक्शन ऑफेंस होते हुए दिख रहा है तो आप सी विजिल ऐप पे रिपोर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट ने अभी बहुत रिसेंटली ये चीज बोला है कि has made it on all parties to put up details of criminal antecedents of candidates on their website and also publish them in two newspaper. ठीक है, the compliance report will have to be submitted to the election commission within seventy-two within seventy-two hours of selection of such candidate. ठीक है, तो ये चीज सुप्रीम कोर्ट ने बहुत रिसेंटली पॉलिटिकल पार्टीज को डायरेक्ट करी है कि आप न्यूज़पेपर में छपो। अभी आर पी ए के अंडर तो दे ही दें अपने क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स का ब्यौरा ऐसे लोग, लेकिन पार्टी के ऊपर भी अकाउंटेबिलिटी बनती है कि वो बताए कि ऐसे क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स के लोगों को उसने क्यों चुना है। ठीक है, और पब्लिक करे उस इंफॉर्मेशन को बाय प्रिंटिंग that in और publishing that in some newspapers. So that was all with regards to criminalization of politics. इसमें आप वो गोस्वामी कमेटी का रिकमेंडेशन है वो भी इंक्लूड कर सकते हो अपार्ट फ्रॉम वोरा कमेटी। ठीक है, so that was it from my side. इसमें किसी को ऐड करना है कुछ?
हाँ, इसमें एक और डायरेक्शन, एक और डायमेंशन हम ये ले सकते हैं कि अ, जैसे आपने वो फैक्ट बताया ना कि एवरी फाइव इयर्स इलेक्शंस होने के बाद जो एमपीज है उनके क्रिमिनल रिकॉर्ड्स बढ़ते ही जा रहे हैं, तो उस सेंस में हम ये डायरेक्शन में सोच सकते हैं कि why election commission is failing again and again. तो mains में सवाल आ सकता है, तो आप अ, थोड़ा मतलब वो देख लेना कि ईसी का ईसी में क्या दिक्कत है आजकल, क्यों क्यों टैकल नहीं कर पा रही क्रिमिनलाइजेशन। तो एक तो बहुत बेसिक सा फैक्ट यही है कि उनके पास ग्राउंड पे इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, ह्यूमन रिसोर्सेज ही नहीं है जो ये मॉनिटर कर पाए। जैसे कि हमें ये पता है कि यार टीचर्स लोगों को इलेक्शन की ड्यूटी मिलती है, या कोई बी डी ओ है लेवल का ऑफिसर तो उसको ड्यूटी मिलती है। तो इलेक्शन कमीशन के पास ना इंफ्रास्ट्रक्चर है ना ह्यूमन रिसोर्स है इस चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए। या और दूसरे एक दो चीज़ें ये है कि कैंडिडेट्स भी काफ़ी फॉल्स एफिडेविट्स देते हैं। जैसे अभी रिसेंटली किसी के अगेंस्ट I think कोई महाराष्ट्र का ही कोई एम पी है, उसके अगेंस्ट केस डाला गया है कि उसने एफिडेविट में गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी। तो अ, हाँ, महाराष्ट्र सी एम जो अभी है उनके अगेंस्ट ही वो केस है। तो ये चीजें हम इस डायरेक्शन में सोच सकते हैं कि why E C is fail to tackle criminalization, और उस रिगार्ड में ई सी क्या कर रही है अभी।
ठीक है, so that's it for the day. कल हम फाइव पॉइंट थ्री से कंटिन्यू करेंगे। So thank you for joining, bye bye.